वैक्सीनेशन महाअभियान के महत्वपूर्ण चरण में उन लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है जिन्होंने अब तक दूसरा टीका नहीं लगवाया है। दूसरे टीके में बरती जा रही है लापरवाही कितनी भारी पड़ सकती है, जरा यह एक्सपर्ट से जान लीजिए। DIGIANA NEWS के विशेष संवाददाता अभिषेक मिश्रा ने Covid treatment specialist doctor Ravi Doshi से खास बातचीत की। इस बातचीत में डॉक्टर रवि डोसी ने बताया कि पहले टीके के बाद दूसरे टीके के प्रति बेपरवाही कितनी खतरनाक साबित हो सकती है। आप भी जान लीजिए आखिर क्यों जरूरी है वैक्सीनेशन का यह दूसरा टीका।
नमस्कार, DIGIANA NEWS में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अभिषेक मिश्रा और मध्य प्रदेश में वैक्सीनेशन महाअभियान का महत्वपूर्ण चरण इन दिनों चल रहा है। कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने पहला टीका तो वैक्सीनेशन का लगवाया, लेकिन दूसरे टीके के प्रति उन्होंने ज़बरदस्त लापरवाही दिखाई है। कहीं ना कहीं ये लापरवाही कितनी भारी पड़ सकती है और दूसरा डोज क्यों ज़रूरी है, ये हम एक्सपर्ट से ही जान लेते हैं। इस वक्त हमारे साथ Covid treatment specialist doctor Ravi Doshi ji मौजूद है। सर, पहले तो हम लोग जो स्थितियां देख रहे हैं, अकेले इंदौर में ही दस लाख से अधिक लोग एक सप्ताह पहले तक ऐसे थे जिन्होंने दूसरा डोज नहीं लगवाया था। इंदौर में शहरी क्षेत्र में छः लाख से अधिक और ग्रामीण क्षेत्र में तीन लाख से अधिक ऐसे लोग थे जिन्होंने कहीं ना कहीं उदासीनता दूसरे डोज में लगवाई। ये कितनी भारी पड़ सकती है सर?
अ, पहले तो डिजियाना के सभी दर्शकों को नमस्कार, अभिवादन। अ, ये जो आपने मुद्दा छेड़ा ये बहुत ही सेंसिटिव इशू है और बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इशू है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि दिवाली बाद से ठंड बढ़ना चालू हो गई है। अधिकांश लोगों ने दूसरे जो टीके नहीं लगाए हैं वो सर्दी का प्रकोप बढ़ने से सांस खांसी की जो बीमारियां बढ़ती हैं, ऐसे में वापस उनको कोविड होने का, ऐसे में उनको सर्दी खांसी की तीव्रता ज़्यादा पकड़ने का डर बहुत ज़्यादा बना हुआ है। और अब हमको ऐसे केस मिलने लग गए हैं जिसमें जिन्होंने सेकेंड डोज नहीं लगवाया है उनकी उस इम्यूनिटी की कमी की वजह से उनको वापस संक्रमण होने लग गए।
तो सर, ऐसे लोग जिन्होंने पहला डोज लगवाया है और दूसरा नहीं लगवाया, वो कितने खतरे में हैं अब? क्योंकि ये समय बड़ा चुनौतीपूर्ण माना जाता है। हमारा पिछले दो साल का हम जो ट्रेंड देख रहे हैं कि इस समय से कहीं ना कहीं थोड़ी-थोड़ी सी एक ऐसी शुरुआत होती है जो नए साल के फरवरी मार्च तक कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पिक पर आ जाती है। तो ऐसे लोगों के लिए ये परेशानी कितनी बड़ी है कि पहला तो लगवाया है लेकिन दूसरा नहीं लगवाया, डेंजर जोन में है ऐसे लोग?
देखिए अभिषेक जी, मैं आपको एक छोटी सी उदाहरण दूंगा दो मरीजों का, जो एक धार्मिक नगरी गए जहाँ पे उन्होंने एक हमारी बहुत आस्था वाली जगह पे गए, उन्होंने एक डुबकी मारी दोनों मरीजों ने। एक मरीज ने एक वैक्सीन लगवाई थी, एक मरीज ने दोनों वैक्सीन लगवाई। जिनने एक वैक्सीन लगवाई थी, अस्सी प्रतिशत फेफड़े के अंदर कोविड का संक्रमण आ चुका है एवं वेंटिलेटर में गंभीर अवस्था में है। आज आठ दिन हो गए हैं, आराम नहीं मिल रहा है। जिन्होंने दोनों कोविड की वैक्सीन लगवाई थी, भगवान की कृपा से बिल्कुल बढ़िया है, उनको बीस पच्चीस परसेंट संक्रमण हुआ और वो पाँच दिन में करेक्ट ठीक होकर घर चले गए।
तो ये एक उदाहरण है इस बात के लिए कि आज जहाँ ट्रेवलिंग चालू हो चुकी है, आदमी के पास चॉइस है वो क्या करे ना करें, तो करेक्ट चॉइस लें। जिन्होंने दोनों कोविड वैक्सीन लगवाई है, पिछले एक महीने में ऐसे सारे कोविड केस बड़े आराम से चार पाँच दिन में ठीक होके बिना आईसीयू जाए ही ठीक हो रहे हैं, जबकि इन्होंने एक कोविड वैक्सीन लगवाई है उनकी तीव्रता बिल्कुल कोविड नहीं वैक्सीन लगाए वालों के बराबर है। तो सेकेंड कोविड वैक्सीन इस कोविड के सुरक्षा चक्र को वैक्सीन से लेने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
तो सर, जिन्होंने पहला टीका लगवाया लेकिन दूसरा नहीं लगवाया, तो उन्हें पहले टीके का असर जो सुरक्षा चक्र है वो कितने समय तक रहने वाला है और वो कितने दिनों बाद कहीं ना कहीं एक डेंजर जोन में आ सकते हैं जो सभी के लिए खतरा हो सकता है?
देखिए, पहले टीके से इतना है कि अपनी बॉडी को एक आइडिया लग जाता है, इम्यूनिटी की एक बेसिक बात लग जाती है, पर जो सेकेंड डोज का इफेक्ट होता है उसके बाद ही वो जो इम्यूनिटी की ट्रेनिंग अंदर अपने बॉडी को ज़रूरी होती है वो पूरी होती है। मैं ये मानूंगा कि पहली, पहले जो टीका होता है उसमें कहीं ना कहीं अपन छठी तक पढ़ाई करते हैं और दूसरे टीके के बाद ही अपन बारहवीं पास कहलाते हैं।
वैसे सर, अभी आपके पास में जो केसेस आ रहे होंगे जो पॉजिटिव हो रहे हैं, उनमें जो वैक्सीनेटेड हैं दोनों डोज से या जिन्होंने अभी तक वैक्सीनेशन के दोनों डोज प्रॉपर नहीं लगवाए, कितना अंतर उनकी सेहत में देखते हैं आप?
जो भी ऐसे मरीज़ जो कि दोनों डोज वैक्सीनेटेड हैं और उन्हें किसी कारणवश कोविड हो भी जा रहा है, उनमें बीमारी की तीव्रता बिल्कुल ही माइल्ड है। उनको सर्दी खांसी, गले में खराश और बुखार के अलावा ज़्यादा सिम्टम नहीं हो रहे हैं। अगर उनके सीटी में भी कुछ इन्वॉल्वमेंट है उसके बावजूद उनके ऑक्सीजन का स्तर मेंटेन है और वार्ड के इलाज तक की उनको ज़रूरत पड़ रही है, वो आराम से पाँच सात दिन में घर चले जा रहे हैं। जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाया है या जिन्होंने सिर्फ एक ही डोज वैक्सीन का लगवाया है, उनमें सीटी के अंदर 50% से ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट, ऑक्सीजन की कमी, आईसीयू की ज़रूरत, ज़्यादा गंभीरता हमको देखने को मिल रही है।
भले ही पहला डोज लगवा लिया हो तो, तो भी ये दिक्कतें आ रही है उनको।
तो भी ये हमको निश्चित रूप से मिल रही है, इसलिए सेकेंड डोज बहुत ज़रूरी है।
हम्म। सर, जैसे कोई पेशेंट पॉजिटिव हुआ है और उसके बाद में उसने अपना पहला डोज वैक्सीनेशन का लगवाया लेकिन अभी तक सेकंड नहीं लगवाया है, ऐसे लोगों के लिए ये वाला समय अगर लापरवाही उन्होंने बरती है तो कितना ज़्यादा परेशानी भरा हो सकता है?
देखिए, मैं मानता हूँ कि कोविड के अंदर हमें हमेशा एविडेंस पे जाना चाहिए। ये ऐसी बीमारी है जिसके बारे में हम सामने देखते हैं, समझते हैं और फिर ही हम उस बारे में बात कर रहे हैं। हम ये देख रहे हैं कि कोविड के आज के समय में जिन्होंने दोनों डोज लगाया है, पॉजिटिव भी आ जाते हैं तो भी उनको तीव्रता बीमारी की नहीं होती है। वहीं पे अगर किसी ने कोविड की वैक्सीन ही नहीं लगाई हो या सिर्फ एक डोज लगाया हो, उसको कोविड की भयंकरता उतनी ही रहती है जितनी कि हम एक दो साल पहले देखते थे। इसलिए वैक्सीनेशन के द्वारा, कोविड की वैक्सीनेशन के दोनों डोज के द्वारा हम कोविड की जो धार है उसको पैना कर देते हैं।
वैसे सर, कई लोगों के दिमाग में जैसे जब हमने देखा कि पेंडेमिक सिचुएशन थी तब लोगों ने लाइन में लगवाकर वैक्सीनेशन का पहला टीका लगवाया, लेकिन जब हालात सामान्य हुए तो बेपरवाह हो गए लोग। लेकिन कई भ्रांतियां भी लोगों को कहीं ना कहीं एक लापरवाही बरतने पर मजबूर कर रही है। कई लोगों को ये भी लगता है कि हमारा काम डिस्टर्ब होगा, फीवर आ जाएगा या दो दिन तबीयत खराब रह सकती है, या ग्रामीण इलाकों में जाएँ तो वहाँ पर अलग तरह की भ्रांतियाँ हैं, कहीं विश्वास है, कहीं अंधविश्वास है। ऐसे लोगों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
हमारे इस महान देश में विश्व में पहली बार 100 करोड़ से अधिक वैक्सीनेशन डोज हुए हैं। पर आप खुद बताइए, आप मीडिया से संबंधित हैं, हम हम सब जो डेली पेपर पढ़ते हैं, हमने ऐसे कितने वाक्य देख लिए कि वैक्सीन की वजह से आए दिन कुछ ऐसी प्रॉब्लम।
या ग्रामीण इलाकों में जाएँ तो वहाँ पर अलग तरह की भ्रांतियाँ हैं, कहीं विश्वास है, कहीं अंधविश्वास है। ऐसे लोगों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
हमारे इस महान देश में विश्व में पहली बार 100 करोड़ से अधिक वैक्सीनेशन डोज हुए हैं। पर आप खुद बताइए, आप मीडिया से संबंधित हैं, हम हम सब जो डेली पेपर पढ़ते हैं, हमने ऐसे कितने वाक्य देख लिए कि वैक्सीन की वजह से आए दिन कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। बतौर डॉक्टर मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि वैक्सीनेशन लगवाने के बाद में कोई भी ऐसी भयंकर प्रकार के साइड इफ़ेक्ट्स या समस्याएँ लोगों को नहीं हो रही हैं। अधिकांश लोगों को मामूली बुखार होता है या फिर जहाँ ये वैक्सीन लगाते हैं वहाँ थोड़ी बहुत खुजाल या दर्द होता है, जो कि वैक्सीन लगवाने के चंद घंटों के अंदर ठीक हो जाता है। और वैक्सीन संबंधित निन्यानवे दशमलव निन्यानवे प्रतिशत समस्याएँ एक पैरासीटामोल की गोली से दूर हो जाती हैं।
और सर, ये वाला दौर जो अभी चल रहा है, इसे आप कितना महत्वपूर्ण मानते हैं? क्योंकि यदि यहाँ से फरवरी तक हम देखें कि ट्रेंड अगर नहीं बढ़ता है, ये हमें दो सालों जैसा देखने को नहीं मिलता है, तो कितने हद तक हम इस महामारी पर विजय प्राप्त कर लेंगे?
अगर फरवरी तक हम बच के रहे, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क पहनना, सैनिटाइजेशन और दोनों डोज वैक्सीनेशन का पालन अगर हम लोग करते हैं, इस ठंड को हमने मकर संक्रांति तक के हमने ये सब सीरियसली फॉलो कर लिया, तो विश्वास करिएगा कि जो पिछले दो वर्ष हमारे गए हैं इन लहरों में, इस बार ऐसी कोई भी लहर नहीं उठेगी और सब कुछ सामान्य हो जाएगा।
एक अंतिम सवाल के तौर पर मैं आपसे अपील आप क्या करना चाहेंगे ऐसे लोगों से जिन्होंने अब तक कहीं ना कहीं वैक्सीनेशन का दूसरा डोज नहीं लगवाया है, क्या कहना चाहेंगे?
दूसरे डोज वैक्सीन को आप अति आवश्यक समझें, एक डोज वैक्सीनेशन को वैक्सीनेशन पूर्ण नहीं, नहीं समझे, बिल्कुल भी ना समझें। सेकेंड डोज के बाद ही वैक्सीनेशन का सुरक्षा कवच पूरा होता है, उसको लेने पर ही हम इस कोविड की भयंकरता से बच पाएंगे। इसके अलावा मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग रखना और सैनिटाइज़र का उपयोग करने के ऊपर ध्यान दें।
सर, एक बात और रह गई थी कि हमने देखा कि कई लोगों को डैमेज बड़ी जल्दी किया, पॉजिटिव होने पॉजिटिव होने के बाद बड़ी जल्दी डैमेज हुआ, उन्हें समय भी नहीं मिला। ये स्थितियां क्या वैक्सीनेशन के बाद में सामान्य रहती हैं, ये समस्या फिर नहीं होती?
ये एक बीमारी का अनोखापन है कि इसमें वेरिएंट होते हैं। पर्टिकुलरली अभी इंदौर में भी ये पाया गया था कि डेल्टा वेरिएंट के कुछ चार पांच मरीज हमने देखे थे। तो ऐसे मरीजों में भी जिनमें दोनों डोज वैक्सीन लगे हुए हैं, डेल्टा वेरिएंट से भी लड़ने की क्षमता रहती है। वहीं पे ये वेरिएंट इतना ख़राब रहता है कि एक दो दिन के अंदर ही ये पूरे के पूरे फेफड़े को चपेट में ले लेता है। तो जो मरीज हमने देखे थे उनको एक आध डोज लगा था, इस वजह से उनकी सुरक्षा नहीं हो पाई।
ये बाहर के मरीज थे, इंदौर के नहीं थे, पर इस वजह से हम उनमें स्टडी कर पाए और हम ये पुरजोर तरीके से बोलते हैं कि अगर डेल्टा को भी हमारे क्षेत्र में फैलने से बचाना है तो दोनों डोज वैक्सीनेशन का लगाना हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत के लिए। तो डॉक्टर रवि दोषी हैं, महत्वपूर्ण जानकारियां दी है और देखिए वैक्सीनेशन का सेकेंड डोज किस लिए ज़रूरी है वो सर ने बहुत बेहतर तरीके से हमारे सामने जानकारी रखी है। तो कुल मिलाकर जिन लोगों ने पहला डोज लगवाया है वो अपने आप को बहुत ज़्यादा सुरक्षित नहीं माने, क्योंकि जब तक वो दूसरा डोज नहीं लगवाएंगे अपने आप को महामारी से लड़ने में सक्षम नहीं पा पाएंगे। इसलिए ज़रूरी है कि कहीं ना कहीं वैक्सीनेशन महाअभियान के इस महत्वपूर्ण चरण में अपनी भागीदारी दें और जिन लोगों ने अब तक अपना दूसरा टीका नहीं लगवाया वो सबसे पहले जाकर बाकी काम को छोड़कर इस अनुभव का, अपने कहीं ना कहीं टीके का लाभ लें ताकि अपने और अपने समाज की सुरक्षा सुनिश्चित कर सके। कैमरा पर्सन नीलेश करोसिया के साथ अभिषेक मिश्रा, DIGIANA NEWS इंदौर।